नमस्कार दोस्तों, BHIC 105 की क्लास में आप सभी का स्वागत है और ये बिल्कुल फ्री सेशन है यूट्यूब पर। इसके अलावा यदि आप इस बैच का या फिर किसी भी बैच का आप कहेंगे पूरा प्रीमियम कोर्स लेना चाहते हैं 10 क्लासेस 15 क्लासेस के साथ, जो इनमें इंपॉर्टेंट सीरीज चलती है हमारी एप्लीकेशन पर, तो आप हमारा एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करें EDU CHAKRA के नाम से। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा या फिर आप डायरेक्टली PLAY STORE पर सर्च कर सकते हैं। हमारे एप्लीकेशन पर सिर्फ आपको पेड आप कहेंगे नोट्स या फिर पेड क्लासेस ही नहीं बल्कि फ्री क्लासेस और फ्री नोट्स भी मिल जाएंगे। आप जाके जरूर सर्च करना दोस्तों, जरूर डाउनलोड करें। चलिए कहानी को स्टार्ट करते हैं BHIC 105 के बारे में। BHIC 105 की बात करें तो दोस्तों भारतीय इतिहास का भाग 3 है, है ना, और हिस्ट्री ऑनर्स के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके पास ये सब्जेक्ट कोड जरूर होगा। इसमें हम बात करने वाले हैं भारत के इतिहास के टाइम पीरियड की, कब से कब तक की, 750 से लेकर 1206 तक के पीरियड की बात करेंगे। 750 से 1206 तक कितना समय बैठता है आप कहेंगे सर लगभग 256 साल। ये जो 256 साल का समय है दोस्तों, इसे पूर्व मध्यकाल के नाम से जाना जाता है। इसे क्या कहा जाता है आपको याद रखना, that is called पूर्व मध्यकाल। याद रहेगी आपको इतनी सी बात। अभी जो पूर्व मध्यकाल है दोस्तों, इसी के बारे में जितने भी कॉन्सेप्ट हम इस क्लास में करने वाले हैं या इसका जो सेकंड पार्ट होगा उसके अंदर करने वाले हैं, वो सब पूर्व मध्यकाल की कहानी होगी, यानी मध्यकाल से पहले की कहानी। 1206 में क्या होता है, दिल्ली सल्तनत की स्थापना होती है दोस्तों। तो यहाँ से प्योरली मध्यकाल स्टार्ट हो जाता है। दिल्ली सल्तनत की स्थापना के साथ ही मध्यकाल स्टार्ट हो जाता है। तो इसे तो हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले के जो आप कहेंगे 250 साल है, 250 ईयर्स के बारे में हम पढ़ेंगे। चलिए कहानी को स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। ये पीडीएफ आपको हमारे एप्लीकेशन के अंदर भी मिल जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट, और अगर आप एप्लीकेशन चला सकते हैं अच्छे से तो वहां से डाउनलोड कर लेना, वरना TELEGRAM CHANNE तो आपने ज्वाइन कर ही रखा है, वहां से आप जान जरूर इसको डाउनलोड कर लेना। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रकूट वंश का प्रशासन। देखिए दो बार रिपीट हुआ सवाल है, इसलिए मैं इसको डबल स्टार दूंगा। एग्जाम में दो बार रिपीट हुआ ये सवाल, राष्ट्रकूट वंश और इसका प्रशासन। ये क्वेश्चन राज व्यवस्था के नाम से भी आता है कि राष्ट्रकूट वंश की राज व्यवस्था बताइए दोस्त। क्या पूछा जाता है आपसे, राष्ट्रकूट वंश की राज व्यवस्था कैसी थी, क्यों थी, सब आपसे यहां पर पूछा जाता है। चलिए कहानी को स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रकूट वंश दक्षिण भारत के एक शक्तिशाली राजवंश था जिसने मध्य भारत और उत्तर भारत के कुछ हिस्सों पर क्या किया था दोस्तों, शासन किया था। तो राष्ट्रकूट वंश के बारे में खास बात क्या है आप बताइए। राष्ट्रकूट वंश के बारे में सबसे खास बात तो यह है कि इसका शासन कहां पर था, आप कहेंगे दोस्त दक्षिण भारत में था। ठीक है, इसने क्या किया था, मध्य भारत के कुछ हिस्से और उत्तर भारत के कुछ हिस्सों पर भी क्या किया था, शासन किया। It means आप कह सकते हैं विशाल साम्राज्य था। राष्ट्रकूट वंश जो था अपने आप में कैसा साम्राज्य था, आप कहेंगे बहुत बड़ा विशाल साम्राज्य कहा जा सकता है। बात समझ में आई, आप कहेंगे बिल्कुल सर। आगे 8वीं से 10वीं शताब्दी तक इस वंश का शासन रहा। ये लगभग 200 साल का पीरियड दोस्तों, 8वीं से लेकर 10वीं शताब्दी तक क्या रहा दोस्तों, इसका 200 साल के बीच में क्या रहा आप कहेंगे दोस्त, शासन रहा।
ठीक। अच्छा, एक चीज हमने पीछे मिस्टेक करी दोस्त, वहां पर लिखा था ना 750 से लेकर 1206 तक का पीरियड था, वो 1006 नहीं था, तो इसलिए टोटल आपकी 456 ईयर्स बैठेंगी, है ना, 456 या फिर ये 250 और 250, हाँ 456 साल का पीरियड बैठेगा टोटल 400 साल का, तभी तो राष्ट्रकूट वंश इसमें काउंट होगा। मुझे लगा वो 1006 है, ठीक है, तो उसे आप ठीक कर लेना थोड़ा सा, ठीक, कोई फर्क नहीं पड़ता, पर पीरियड आपका यही रहने वाला है 750 से लेकर 1206। अब राष्ट्रकूट ने ना केवल एक विशाल साम्राज्य बनाया दोस्तों, तो इसके साथ साथ क्या बनाया, बल्कि इसे कुशलतापूर्वक चलाने के लिए एक प्रशासनिक व्यवस्था भी लागू की। देखिए, सिर्फ साम्राज्य को फैलाना आवश्यक नहीं होता, साम्राज्य को फैला तो कोई भी शासक ले, लेकिन उसे मजबूत बनाना भी उतना ही जरूरी है। मान लीजिए आपने किसी नए प्रदेश को जीता और उस प्रदेश को जीतने के बाद आपने क्या किया दोस्त, उसे अपने साम्राज्य के अंदर मिला लिया, लेकिन कुछ समय बाद उसे फिर क्या कर दिया आपने, हरा दिया। क्यों? क्योंकि आपकी ना तो प्रशासन व्यवस्था थी, ना उस साम्राज्य के उस हिस्से पर आपका अच्छा खासा आप कहेंगे दबदबा कायम हो पाया। तो सिर्फ नए नए प्रदेशों को जीतना आवश्यक नहीं होता, बल्कि उनके ऊपर एक व्यवस्था कायम करना और प्रशासनिक व्यवस्था को मजबूत करना यह भी आवश्यक है, और इन दोनों में कुशलता हमारा राष्ट्रकूट वंश दोस्त। तो ऐसी क्या खास बात थी इसकी प्रशासन व्यवस्था में, उस पर बात करते हैं। देखिए, इसकी प्रशासन व्यवस्था में पहली खास बात थी दोस्तों कि इसने प्रशासन को मिनिमम आप कहेंगे तीन हिस्सों में बांटा हुआ था। सबसे पहला था इसका केंद्रीय प्रशासन, दूसरा था इसका प्रांतीय प्रशासन और तीसरा था स्थानीय प्रशासन। तो आप कह सकते हैं प्रशासनिक व्यवस्था में जो प्रशासन था इसके कितने स्तर थे, प्रशासन के आपको तीन स्तर देखने के लिए मिलेंगे। कितने स्तर आप कहेंगे सर, प्रशासन के तीन स्तर आपको देखने के लिए मिलेंगे। बात समझ में आई या नहीं आई? आप कहेंगे बिल्कुल सर। देखिए, केंद्रीय प्रशासन है, राष्ट्रकूट शासन एक केंद्रीकृत शासन था जिसमें राजा सबसे ऊपर शक्ति माना जाता था। राजा कैसी शक्ति होता था, आप कहेंगे सर्वोच्च शक्ति होता था हमारा कौन, राजा, ठीक है। इसके अलावा उस राजा के पास अपनी एक मंत्री परिषद होती थी, मंत्रियों का एक समूह जिसे आप कहते हैं। राजा के सलाहकार के रूप में हर एक मंत्री की क्या होती थी दोस्तों, एक पद होता था, हर एक मंत्री का एक विभाग होता था। आज जैसे आज के समय में देखें आप, लोकतंत्र में राजा कौन, हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी, और उनके पास अपनी एक पूरी आपकी मंत्री परिषद है जिसमें कैबिनेट मंत्री होते हैं और अलग अलग डिपार्टमेंट में काम करते हैं। अमित शाह जी अलग डिपार्टमेंट में है, आपके राजनाथ सिंह जी अलग डिपार्टमेंट में। तो आपको ये चीज याद रखनी है कि केंद्रीकृत प्रशासन में सबसे बड़ा कौन होता था, राजा होता था। उसके पास एक मंत्री परिषद थी जो उसकी सलाह देती थी, उसे सलाह या फिर उसकी सलाह पर काम करती थी, आप ऐसा भी कह सकते हैं। और मंत्री परिषद में जितने भी मंत्री थे उन्हें अलग अलग क्या दिए गए थे, डिपार्टमेंट दिए गए थे। जैसे मान लीजिए किसी मंत्री को राजस्व विभाग दिया हुआ है तो किसी किसी मंत्री को आप कहेंगे दोस्तों न्याय विभाग दिया हुआ है, तो दैट इज, है ना। चलिए आगे चले, प्रांतीय प्रशासन। फिर दूसरे स्तर पर आता है प्रांत। प्रांत मतलब क्या होता है, राज्य प्रशासन। पूरे साम्राज्य को कई प्रांतों में बांटा गया था जिनका शासन एक गवर्नर करता था। तो प्रांतीय प्रशासन का हेड कौन होता था, आप कहेंगे दोस्तों गवर्नर होता था। आज भी तो प्रांतीय प्रशासन का हेड जो होता है वो राज्यपाल ही होता है दोस्त। हालांकि लोकतंत्र में क्या होता है, चुना गया शासक मुख्यमंत्री भी होता है। फिर आता है आपका स्थानीय प्रशासन। स्थानीय प्रशासन में गांव और नगरों का अपना स्थानीय प्रशासन अलग तौर पर होता था। फिर आती है तीन मुख्य, चार मुख्य विशेषता आप मान सकते हैं, एक दो तीन चार। ये जो है ये राष्ट्रकूट वंश की राज व्यवस्था को दिखाते हैं कि वहां का राजपाट, वही प्रशासन तो था ही था, प्रशासन के साथ साथ वहां की राज व्यवस्था कैसे काम करती थी उनको बताते हैं चार पॉइंट। जैसे सैन्य संगठन की बात करें तो राष्ट्रकूट वंश के पास घुड़सवार सैनिक भी थे, आप कहेंगे पैदल सैनिक भी थे, हाथी भी थे और रथ भी थे। प्रत्येक प्रकार की सेना आपको राष्ट्रकूट वंश के पास दिखाई देगी। जब तक सेना मजबूत नहीं होगी कोई भी साम्राज्य विशाल कैसे बनेगा, आप ही सोचिए। तो सेना तो मजबूत रही होगी इनके पास। आगे न्याय व्यवस्था, इनकी न्याय व्यवस्था बहुत कुशल थी। कानून का शासन बनाए रखने के लिए प्रयास किए जाते थे। भाई सीधी सी बात है, न्याय व्यवस्था कब चलेगी? जब कानून सर्वोपरि हो। जब कानून सर्वोपरि होगा दोस्त तभी तो न्याय व्यवस्था बेहतर हो पाएगी। आप कहेंगे बिल्कुल सर। तो कानून को सबसे ऊपर यहां पर माना जाता था, कानून के आगे किसी की नहीं चलती थी। और इस कानून का आप कहेंगे न्याय करता कौन था? आप कहेंगे राजा। कानून का न्याय कौन करता था? राजा करता था दोस्त। याद रहेगी इतनी सी बात? आप कहेंगे बिल्कुल सर, यहां तक दिक्कत नहीं। इसके अलावा कर व्यवस्था की बात करें दोस्तों तो टैक्स सिस्टम, भाई इससे क्या प्राप्त होगा? कर व्यवस्था से सरकार को या फिर आप कहेंगे राजा को राजस्व प्राप्त होगा। इसी से ही तो वो अपना राजपाट चला पाएगा, है ना। अपना राजपाट चलाने के लिए उसे क्या चाहिए होता था? राजस्व चाहिए होता था, जिसके लिए वो जनता से कर वसूलता था। अब कर किस किस पर? खेती के उत्पादन पर, व्यापार पर, अन्य कई स्रोतों से टैक्स लिया जाता था। सिंचाई और खेती की बात करें दोस्तों तो सिंचाई पर बहुत जोर दिया जाता था, क्योंकि सिंचाई ही क्या होती है? कृषि का आधार होती है। सिंचाई क्या होती है आप कहेंगे दोस्त सर ये कृषि का आधार होती है, इसलिए सिंचाई को सबसे ज्यादा प्रोत्साहन दिया जाता था। सिंचाई के साधन समय समय पर बनाए जाते थे। तो ये थी राष्ट्रकूट वंश की प्रशासनिक व्यवस्था। दो बार रिपीट सवाल था, मैंने आपको यहां पर करा दिया दोस्त। और बताइए कुछ समझ में ना आया हो आपको तो क्या आपको ये बात समझ में आ गई? आगे चलें, बहुत बढ़िया दोस्त। चलिए आगे देखिए, अब आता है पूर्व मध्यकाल। मैंने बताया था ना पीरियड पूर्व मध्यकाल ही कहलाता है। कब से कब तक की बात हो रही है? पूर्व मध्यकाल मतलब 750 से लेकर, है ना, कब तक? 1206, लगभग कितने कितने साल तक का पीरियड मैंने बताया था 456 साल का पीरियड आपको देखने के लिए मिलेगा। इसमें इतिहास लेखन में अभिलेखों का महत्व क्या होता है दोस्तों? अभिलेख, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए अभिलेख क्या होते हैं और इतिहास लेखन में इनका योगदान क्या होता है। जब तो पूर्व मध्यकाल में आएंगे हम। अभिलेख होते हैं दोस्त किसी भी कठोर सतह पर छैनी हथौड़े के माध्यम से गूंद कर लिखा गया लेख क्या कहलाता है? अभिलेख कहलाता है। मान लीजिए मैंने मिट्टी की एक पट्टिका ली, है ना, चिकनी मिट्टी की क्या ली, एक पट्टिका ली, उस पर मैंने क्या किया, किसी तीली इत्यादि से क्या किया, गूंद गूंद कर मैंने कुछ संदेश वगैरह लिख दिया, है ना। हो सकता है ये अभिलेख किसी दीवार पर लिखा जाए, हो सकता है अभिलेख किसी स्तंभ पर लिखा जाए। इनकी शुरुआत किसने की थी? आप कहेंगे सम्राट अशोक ने स्टार्ट की थी अपनी जनता के लिए सूचना लिखवाने में अभिलेखों का प्रयोग। किसने किया था? सम्राट अशोक ने मौर्यन साम्राज्य में। लेकिन राष्ट्रकूट वंश हो या फिर पूरा मध्यकाल हो, यहां पर भी अभिलेख बहुत सारे लिखे गए। और आज के समय में जब हम इन अभिलेखों को पढ़ते हैं, इनका अर्थ निकालते हैं, तो हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है और ये जानकारी अभिलेखों का महत्व बताती है। अभिलेखों से हमें पूर्व मध्यकाल की ढेर सारी जानकारी मिलती है। क्यों? क्योंकि पहला रीजन है दोस्त यहाँ पर प्रत्यक्ष साक्ष्य होते हैं। अभिलेख प्रत्यक्ष साक्ष्य होते हैं, डायरेक्ट एविडेंस।
हमें इससे क्या होता है, हमें मध्यकाल के समय की घटनाओं के बारे में पता चलता है, राजनीतिक परिस्थितियों का पता चलता है, समाज के जीवन का पता चलता है, ये पता चलता है लोग किस प्रकार के धार्मिक विश्वास रखते थे और कौन-कौन सी आर्थिक गतिविधियों में लोग शामिल थे। इन सभी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? इन सभी जानकारियों का पता हमें अभिलेखों को पढ़ने से लगता है। जो अभिलेख कब लिखे गए थे, आप कहेंगे दोस्त सर पूर्व मध्यकाल में जो अभिलेख लिखे गए थे उनसे हमें सारी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट है आपका कालक्रम निर्धारण। कालक्रम निर्धारण का क्या मतलब है, इसको समझिए। कालक्रम निर्धारण का मतलब यह है कि जब हम ऐतिहासिक घटनाओं का कालक्रम निर्धारित करते हैं, जब हम ऐतिहासिक घटनाओं का क्या करते हैं, कालक्रम तय करते हैं, तो दोस्त उसे क्या कहते हैं, अभिलेख। भाई अभिलेख सिर्फ हमारे क्या नहीं करते, अभिलेख सिर्फ हमारी इस चीज में सहायता नहीं करते कि हमें जानकारी देंगे, ये हमें यह भी बताते हैं कि कौन से समय पर कौन सा राजा शासन कर रहा था, कौन सा वंश कितने समय के लिए शासन में रहा, कितने समय के लिए सत्ता में रहा। ये सभी जानकारी भी हमें कई बार अभिलेखों से ही प्राप्त होती है। राजनीतिक इतिहास, जैसे राजाओं की जानकारी, साम्राज्यों की जानकारी, कौन-कौन से युद्ध हुए हैं और कौन-कौन से राजनीतिक परिवर्तन हुए हैं, इन सबों की हमें जानकारी कहाँ से मिलती है, जब हम अभिलेखों को पढ़ पाते हैं। अभिलेख ही हमें जानकारी देते हैं। सामाजिक इतिहास की जानकारी, मतलब समाज में किस प्रकार के वर्ग थे, किस प्रकार की जातियां थी, है ना, लिंग भूमिका यानी जेंडर की क्या स्थिति थी, महिलाओं के किस प्रकार के अधिकार हुआ करते थे और धार्मिक स्थिति कैसी थी, इस सभी के बारे में हमें जानकारी कहाँ मिलेगी दोस्त, अभिलेखों से मिलती थी जो पूर्व मध्यकाल में लिखे गए थे। आर्थिक इतिहास, जैसे कौन कौन से कौन से टैक्स लगते थे, व्यापार किस प्रकार होता था, कौन से प्रकार की मुद्रा जो थी आपकी प्रचलन में थी, सोने की मुद्रा थी, चांदी की थी, या फिर आप कहेंगे कांसे इत्यादि की मुद्रा थी। आर्थिक नीतियां किस प्रकार की थी, यानी व्यापार मुक्त था या व्यापार पर कर लिया जाता था, उस सभी की जानकारी हमें अभिलेखों से प्राप्त होती है। साथ साथ कौन कौन से धर्म उस समय चल रहे थे, किन धर्मों का विकास हो रहा था, समाज पर धर्मों का क्या प्रभाव पड़ रहा था, प्रत्येक प्रकार की जानकारी हमें किनसे मिलती है, उन अभिलेखों से मिलती है जिन्हें दीवारों पर या फिर आप कहेंगे दोस्त किस पर, खंभों पर, स्तंभों पर या फिर किसी मट्टी या फिर लोहे की पट्टिका पर गूंद कर लिखा गया था, वो आपके अभिलेख होते हैं। और अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों, एपिग्राफी कहलाता है अभिलेख शास्त्र। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है, आपको याद रखना है, अभिलेखों का अध्ययन कहलाता है अभिलेख शास्त्र। क्या यहां तक बात समझ में आई? आप कहेंगे बिल्कुल सर, अभिलेख शास्त्र तक मुझे कोई भी दिक्कत या परेशानी नहीं है। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ। अब देखिए अभी हमने पढ़ा पूर्व मध्यकाल में, यानी वही 456 साल का पीरियड है ना, जिसमें हमने किसका आप कहेंगे वो पढ़ा था महत्व अभिलेखों का। अब हम पढ़ रहे हैं इतिवृत्त का महत्व। अब ये इतिवृत्त क्या होते हैं? इतिवृत्त दोस्तों ऐसे ग्रंथ होते हैं, ऐसे ग्रंथ जो हमें जानकारी देते हैं किसी विशेष ऐतिहासिक घटना की कालक्रम अनुसार जानकारी। कालक्रम अनुसार जानकारी जो हमें देते हैं दोस्तों, उन्हें क्या कहते हैं आप, इतिवृत्त कहते हैं। किसकी जानकारी देते हैं? विभिन्न घटनाओं की कालक्रम अनुसार जानकारी। भाई कालक्रम अनुसार कैसे? इस समय ये युद्ध हुआ, इससे इस बीच में इस शासन का क्या रहा, अस्तित्व रहा, इस राजा ने इतने से लेकर इतने तक शासन किया। ये सब हमें इतिवृत्तों के बारे में पता चलता है। जब इतिवृत्त हम पढ़ते हैं तो हमें कालक्रम अनुसार विभिन्न घटनाओं का पता चलता है। तो पूर्व मध्यकाल में इनका क्या योगदान रहा होगा, पर पूर्व मध्यकाल में जितनी भी घटनाएं हुई उनका कालक्रम अनुसार हमें लेखा जोखा मिला। बात समझ में आई या नहीं आई? चलिए ध्यान से समझना जो मैं यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो इतिवृत्त की भूमिका समझते हैं। इतिवृत्त क्या होते हैं मैंने बता दिया। पूर्व मध्यकाल में इतिहास लेखन का मुख्य आधार क्या थे दोस्तों? इतिवृत्त थे। भाई अभिलेखों में तो लिखा ही जाता था संदेश, लेकिन अभिलेखों में संदेश किसके लिखा जाता था? आम जनता के लिए। इतिवृत्त में जो लेख लिखे जाते थे वो इतिहास को संजोए रखने के लिए, अपनी यादों को संजोने के लिए इतिवृत्त लिखे जाते थे। इतिवृत्तों को राजाओं या फिर नायकों या फिर घटनाओं के जीवन पर आधारित कहानियां कहा जा सकता था। यानी राजा के जीवन की कहानी, नायकों के जीवन की कहानी और उनके जीवन की महत्वपूर्ण घटनाएं कहां पर सजोई जाती थी? आप कहेंगे सर इतिवृत्त के अंदर सजोई जाती थी। ये कहानियां मौखिक परंपरा से पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आती थी। भाई जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी राजा को जब वो बचपन में राजा नहीं बना, अभी बचपन में है, राजकुमार है, उसको कहानी सुनाई गई उसके पिता या फिर दादा की, तो वही कहानी क्या की गई, इतिवृत्त के तौर पर लिखी गई। पीढ़ी दर पीढ़ी मौखिक रूप से कही जाने वाली कहानी इतिवृत्तों के अंदर लिखी गई और उन्हीं इतिवृत्तों का प्रयोग कई बार हम इतिहास लेखन में करते हैं। इतिवृत्तों का महत्व क्या है दोस्तों? इससे सांस्कृतिक पहचान का पता चलता है। मतलब दोस्तों इन ये कहानियां जो इतिवृत्त में लिखी होती हैं उनके इतिहास, उनके मूल्य और उनकी परंपराओं को दर्शाती है कि किस तरीके की आप कहेंगे उस समय का जीवन होता था। शिक्षा और प्रेरणा, इतिवृत्तों के माध्यम से लोगों को नैतिक शिक्षा दी जाती थी, आज भी तो दी जाती है। भाई महात्मा बुद्ध के जीवन के विभिन्न जो इतिवृत्त हैं, विभिन्न काल के अनुसार उनकी घटनाएं हैं, उनसे आज भी लोगों को शिक्षा दी जाती है। हम शिक्षा लेते हैं कि महात्मा बुद्ध ने कितने आप कहेंगे पुण्य कमाए अपने जीवन में, तो वो चीज। इसके अलावा राष्ट्रीय एकता, इतिवृत्तों ने विभिन्न क्षेत्रों के लोगों को एक साथ जोड़ा और राष्ट्रीय एकता को क्या किया दोस्तों, बरकरार रखा। इतिहास का संरक्षण, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि इतिवृत्त जो है दोस्तों इनमें इतिहास को बहुत तरीके से लिखा जाता है, तो इतिहास को सुरक्षा देने में, ऐतिहासिक घटनाओं और व्यक्तियों के बारे में जानकारी संरक्षित करने में इतिवृत्त की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण रहती है। रीजन क्या है दोस्तों? इतिवृत्तों में अक्सर आपको पता है अतिशयोक्ति बातें लिखी जाती हैं और काल्पनिक तत्व भी लिखे जाते हैं, लेकिन फिर भी इतिहास में का महत्वपूर्ण योगदान है। हालांकि चीजों को बहुत इतिवृत्त में बढ़ा चढ़ाकर लिखा जाता है। जैसे मैंने बताया ना कहानी है, तो कहानी में मोटिवेशन देने के लिए कई बार राजकुमार को यह भी कहा जाता था कि तुम्हारे जो दादा थे वो बहुत वीरता के साथ क्या करते थे, युद्ध करते थे, भले ही वो ना करते हों, लेकिन ऐसी काल्पनिकता और अतिशयोक्ति का इस्तेमाल करना आवश्यक हो जाता था क्योंकि लोगों को नैतिक शिक्षा भी तो देनी थी, इसलिए इतिवृत्तों को लिखा जाता था। हालांकि इतिवृत्त जो है मुगल काल में भी लिखे गए। जब मध्यकाल आप पढ़ेंगे दोस्त तो आप पढ़ेंगे कि मुगल काल के अंदर भी ढेर सारे इतिवृत्त लिखे गए थे। याद रहेगी इतनी सी बात? चलिए दोस्त, क्या आप सभी को इतनी बात याद रहेगी? बताइए।
बहुत बढ़िया, ठीक। अब देखिए, अभी मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया था, इसको रैपिड फॉर्म में कराऊँगा कि राष्ट्रकूट वंश की प्रशासन व्यवस्था। भाई प्रशासन व्यवस्था और राज व्यवस्था में क्या अंतर है? कोई खास अंतर नहीं है, क्योंकि प्रशासन का मतलब होता है देश का एडमिनिस्ट्रेशन, और राज का, राज व्यवस्था का क्या मतलब होता है? राज व्यवस्था का मतलब होता है दोस्तों, आप कहेंगे राज करने की व्यवस्था। अब राजपाट कैसे चलेगा? प्रशासन के माध्यम से ही तो चलेगा। बस इसमें जुड़ जाता है कर व्यवस्था। यदि प्रशासन व्यवस्था में हम कर व्यवस्था को जोड़ दें, कर व्यवस्था के साथ साथ हम किसकी व्यवस्था आप कहेंगे व्यापार को जोड़ दें, और व्यापार के साथ साथ आप कहेंगे कृषि, कृषि और सिंचाई को भी जोड़ दें, है ना, तो आपकी क्या बन जाएगी? राज व्यवस्था बन जाएगी। इसमें आप मुद्रा को भी जोड़ दें तो राज व्यवस्था बन जाएगी। तो प्रशासन के साथ साथ जब आप राज व्यवस्था डिस्कस कर रहे होंगे तो आपको इन एस्पेक्ट्स को भी डिस्कस करना पड़ेगा। चलिए करते हैं। क्वेश्चन आया एग्जाम में, राष्ट्रकूट वंश की राज व्यवस्था कैसी थी? प्रशासन व्यवस्था मैंने आपको समझाई दी थी, तीन स्तरों में प्रशासन था, सेंट्रल गवर्नमेंट यानी केंद्रीय प्रशासन, प्रांतीय प्रशासन और स्थानीय प्रशासन। तो राष्ट्रकूट राजवंश दक्षिण भारत का एक विशाल राजवंश था, मैंने बताया था आपको। आठवीं से दसवीं शताब्दी के बीच ये फला फूला। इस दौरान उन्होंने कुशल प्रशासनिक तंत्र की व्याख्या की थी, विकसित किया था, बताया था। देखिए ये वही सब चीजें हैं, एज इट इज क्वेश्चन रहेगा, बशर्ते इसके साथ कौन से पॉइंट्स ऐड हो जाएँगे, ये पॉइंट्स आपके ऐड हो जाएँगे जो मैंने बताया था, ये चार पॉइंट। देखिए प्रशासन व्यवस्था कहां से कहां तक है, प्रशासन व्यवस्था केवल इन चार पॉइंट्स में, ये चार पॉइंट्स किसके हैं आप कहेंगे दोस्त प्रशासन के हैं, ये चार पॉइंट प्रशासन के हैं और ये है भाई व्यवस्था के, ठीक है, ये है व्यवस्था के। अब प्रशासन को आप राज भी तो कह सकते हैं, राज करना है ना, तो ये बन गई दोनों मिलकर राज व्यवस्था। तो राज व्यवस्था पूछी जाए चाहे प्रशासन व्यवस्था पूछी जाए, दोनों क्वेश्चंस का मीनिंग अपने आप में एक ही है। अलग-अलग तरीके से ना तो इन्हें एक्सप्लेन करना है, ना इनको अलग-अलग तरीके से आंसर इनको लिख के आना है। सिर्फ और सिर्फ इतना समझ लेना है कि चाहे राष्ट्रकूट वंश की राज व्यवस्था हमसे पूछी जाए चाहे प्रशासन व्यवस्था, दोनों का मीनिंग, दोनों का अर्थ दोस्तों क्या है, एक ही है। क्लियर? बताइए, क्या आप सभी को यहां बात क्लियर हुई या नहीं हुई? बताइए दोस्त, यहां तक बात क्लियर है? बहुत बढ़िया। तो इससे आगे जो है नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो है दोस्तों, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में कहानी स्टार्ट करेंगे पूर्व मध्यकाल में मंदिर स्थापत्य कला, वही चार सौ छप्पन साल का पीरियड। चलिए अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।